नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका जूती ने चेक्योर में दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कृष्टन हरबल आयरवेट की ओर से फेट डिडूसर जूस जो की खासक और वेट लोस और शरी में जमा बेट कूलोस्टन को कम करने के लिए बनाया गया है तो सबसे पहले इसकी प्राइस से सुरुवत कर लेते हैं दोस्तों यह आपको 500 ml और 1000 ml की बोतल में उपलब्त कराया जाता है अभी मेरे पास 1000 ml की बोतल है और इसकी प्राइस करीब 450 रुपिज के आसपास है अगर आप इसे ओनलाइन खरीदना चाहते हैं तो लिंक नीचे दिया गया है अब वहाँ से इसे खरीच सकते हैं दोस्तों इसमें पाये जाने वाले मुख्य गटक, आमला, गोखरू, दारू हल्दी, गिलोई, वियावी डॉंग, हरड, गुडमाट, हल्दी, कुटकी जैसे अन्य गटकों को मिला कर इस जूस को तयार किया गया है जो कि पूरी तरह से वेज है, जो भी वेजिटेरियन है उनके लिए दूसरी खास बात यह है कि इसमें कोई भी तरह का एक्टरेस और शूगर को एड नहीं किया गया है यह पूरी तरह से प्राकृतिक जूस से जिस करण इसे डाइबिटेस के मरीज भी इसका सेवन कर सकते है फेट रेडूसर का रोजाना सेवन से आप अपना कोलेस्टरन लिवल को नियंत्रित रख सकते है अगर आप अपना वजन कम करना चाहते है तो सुबक खाली पेट 30 ml एक गलास हलका गुनगुना पानी के साथ इसे लेना शुरू कर दे एक से दो मेने में ही आपको इसका असर देखने को मिलेगा बड़े हुए कोलेस्टरन को नियंत्रित करके आपके हदाई को स्वस्थ रखने का काम करता है आपके पाचन सकती को मजबूत करके खाना ठीक से पचाने में आपके मदद करता है इसे महिला और पूरुष दोनों ही सेवन कर सकते है जंग फूट, बेकरी प्रोड़क्ट, रिफाइम फूट और प्रेस्टिट फूट खाने की आदत होने के साथ-साथ लोगों में लाइफस्टाइल से जूड़ी कई सारी बिमारिया पटने लगी है इसी तरह हमारे खानपान का हमारे डाइजेस्टिट सिस्टम से लेकर इम्म्यून सिस्टम पर बहुत ही गहरा असर पड़ता है जिसकारण हमें मोटापा, थाइरोइट और हाई बीपीजेसी समझ से बढ़ जाती है इसी तरह हाई कोलोस्टोन के मामलों में मोडन लाइफस्टाइल और अनहेल्दी खानपान इसके लिए जिम्मेदार है अगर आप में से ऐसी आदत है तो इसे तुरंथ ही बंद कर दे ताकि आपको बहितरिन परिनाम देखने को मिले जिन लोगों को बेलीफेट की शिकायत है अपना बेलीफेट से परिशान हो चुके है या फिर अपने बेलीफेट को कम करना चाहते है उनके लिए फे ट्रुडिसर जूस पहुत ही फायदेबन होता है सुबशाम 30 ml लगा तर 2-3 महिने तक इसका सेवन करने से आपका बेलीफेट कम हो जाएगा और इसके कोई भी नुकसान देखने को नहीं मिले है फिर भी अगर आपको इसका सेवन से कोई भी नुकसान लग रहा है तो आप इससे तुरंत लेना बन कर दे या फिर आप अपने चिकिस्षक की परामर्ष अनुसार इसका सेवन करे अगर आप में से कोई भी इसका पहले से सेवन कर रहा है तो आप हमें कमेंट में ज़रू बताए और वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करके शेयर ज़रू करे ताकि किसी को भी मदद हो सके सो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार